नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी दोस्तों का आपके अपने चैनल EDUTARGET में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि RPSC AEN का मेंस का रिजल्ट आ चुका था, जिसमें 1960 प्लस कैंडिडेट्स को अप्रोक्सीमेटली पास किया गया था सिविल के and plus electrical and mechanical के पास। टोटल करीब 2000 के आसपास, दो दो ढाई हज़ार के आसपास बच्चों को पास किया था। ओके फ्रेंड्स, तो अब ये देख लेते हैं कि जो आपके जो मार्क्स हैं उन कैंडिडेट्स के सभी के मार्क्स आ चुके हैं। Marks of assistant engineering 2018 mains for mechanical, electrical and civil and agriculture के जो आपके मार्क्स हैं फाइनली आज, आज अभी हाल फिलहाल कुछ ही देर पहले जस्ट अभी आ, कुछ एक, एक आध घंटे पहले ही इन्होंने जस्ट अभी एग्जाम के जो मार्क्स हैं आपके वो भी इन्होंने डाल दिए हैं। लेकिन ये जो मार्क्स सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट्स के डाले हैं जो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं फ्रेंड्स। जो जो दोस्त क्वालिफाई कर गए हैं उनके मार्क्स अभी तक इन्होंने नहीं डाले हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये marks for assistant engineering 2018, इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं अपने इसमें मैं डेटा आपको नहीं दिखाऊंगा, शो नहीं करूँगा कि है ना, सिक्योरिटी रीज़न के पर्पज़ से। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो आ, ये देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये मेरा खुद का ही डेटा है। Okay, Amrit Singh Shekhawat, Desraj Singh, okay, date of birth सब कुछ देख सकते हैं आप यहाँ पर कि इन्होंने Hindi pass, social aspect of engineering, civil engineering pass, civil engineering second pass and remark में लिखा है सिर्फ क्वालिफाइड फॉर इंटरव्यू। ओके, इन्होंने यहाँ पर कहीं पर भी मार्क्स अभी तक शो नहीं किए हैं। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि सिर्फ मार्क्स जो हैं वो उन्हीं कैंडिडेट्स के अभी बताए गए हैं जिन कैंडिडेट्स ने क्या बोलते हैं जो क्वालिफाई नहीं कर पाए, यानी कि जिनका इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, सिर्फ अभी तक जिनका इंटरव्यू कॉल लेटर नहीं आया उन सभी के ही मार्क्स बताए हैं। जिनका इंटरव्यू कॉल है उनके उन कैंडिडेट्स के अभी तक मार्क्स नहीं बताए गए हैं, ओनली पास पास लिख करके दे दिया है। ओके फ्रेंड्स, तो आपके सभी दोस्तों के जिन जिन के कित कितने मार्क्स आए हैं आउट ऑफ सिक्स हंड्रेड, आप प्लीज़ मेरे को कमेंट, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिएगा ताकि सभी दोस्त एक दूसरे के मार्क्स देख सकें और एक अंदाज़ा लगा सकें कि किसके कितने मार्क्स आए हैं और कौन किस में रह गया है और आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। ओके, ये जरूर शेयर करिएगा अपना हिंदी का। जहाँ तक मेरे को भी देखने को मिला है, एक मेरा दोस्त था पर्टिकुलरली, वो हिंदी के कारण ओनली फेल हो गया, ओनली 35 नंबर आए हैं उसके आउट ऑफ हंड्रेड, उस वजह से उसका हिंदी के अंदर वो क्वालिफाई नहीं कर पाया। कुछ बच्चे सोशल एस्पेक्ट में क्वालिफाई नहीं कर पाए, कुछ सिविल इंजीनियरिंग फर्स्ट में, तो कुछ सिविल इंजीनियरिंग सेकंड में। इस तरीके से कोई कोई बच्चे ऐसे भी हैं जो सिर्फ किसी एक पेपर के कारण क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं। और आउट ऑफ आप वैसे आप चाहे क्वालिफाई नहीं कर पाए हो, लेकिन आपके टोटल मार्क्स कितने बन रहे हैं और आ, कितने कितने मार्क्स आपके किस किस सब्जेक्ट में बन रहे हैं, प्लीज़ कमेंट के अंदर जरूर बताइएगा कि हिंदी में इतने, सोशल एस्पेक्ट में इतने, civil paper one, civil paper two and total इतने मार्क्स हमारे बन रहे हैं फ्रेंड। ओके, प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए ताकि सभी को एक जजमेंट मिल सके कि कितने बच्चों को कितना मार्क्स किस किस में दिए गए हैं। ओके, तो एक दूसरे का अपन मार्क्स देखेंगे तो इसमें डेफिनेटली एक दूसरे की सहायता मिलेगी, अपन दोनों को एक आइडिया मिलेगा लोगों को क्या एक्सपेक्टेड जिन बच्चों का क्वालिफाई कर चुके हैं तो एक्सपेक्टेड क्या कट ऑफ जा सकती है, वो डेफिनेटली हम एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ अभी निकाल देंगे अगर बच्चे हमारे पास में ज़्यादा ज़्यादा कोऑपरेट करेंगे और ज़्यादा ज़्यादा कमेंट करेंगे। So thank you for watching this video friend, और ज़्यादा ज़्यादा अपने रिव्यूज़ दिए दीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स में, सभी इंस्टाग्राम ग्रुप में, सभी ओके सभी जगह पे इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस वीडियो को देख सकें। So thank you for watching this video friend.